हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी ने कर्ण का नाम तो सुना ही होगा कर्ण एक महान दानवीर था अपने प्रण और वचन के लिए कर्ण अपने प्राणों की भी बली दे सकता था पांडवों के शिक्षा खतम होने के बाद उस प्रतिस परदा में रंग भूमी में कर्ण अरजुन को ललकारता है कि अगर वे संसार का सर्वशेष्ट धनुर्दर है तो उससे मुकाबला करके उसे सिद्ध करे क्रण एक सूत पुत्र था और सूत के घर में ही पला बढ़ा था इसलिए उसे सूत पुत्र समझ कर अरजुन से मुकाबला नहीं करने दिया जाता है पांडवों के प्रखर विरोधि दुर्योधन को यहां एक अवसर दिखाई देता है वो तुरंथ ही कर्ण से मित्रता का हाथ बढ़ाते हैं और उसे अंग प्रदेश का राजा घोशित कर देता है और कर्ण को अपना मित्र बना लेता है दुर्योधन के इस वेवार से कर्ण के दुखते घावों पर मरहम लग जाता है लेकिन समय सीमा समाप्त होने के कारण रंग भूमी में कर्ण और अर्जन का मुकाबला टल जाता है पांडवों और कौरफ के अंतिम निर्णायक युद्ध के पहले भगवान कृष्ण कर्ण को ये भेद बताते हैं कि तुम एक पांडवों और कुंती के जेष्ट पुत्र हो इस रहस्य को जान कर भी कर्ण अपने मित्र दुर्योदन से घाक करके अपने भाईयों की ओर नहीं जाता है दिव कवच कुंडल के साथ कर्ण अजेय था पांडवों के लिए उसको हराना नामुम्किन था और महा भारत के युद्ध में पांडवों से कभी परास्त नहीं कर पाते अता इंद्र देव ने उसके साथ एक चल किया इंद्र देव सुबह इसनान के समय ब्राह्मन सो रूप में आकर दान में कवच और कुंडल मांगते हैं और क्योंकि कर्ण के पिता सूरदेव थे और सूरदेव ने कर्ण को स्वपन में पहले ही दिखा दिया था कि उसके साथ क्या होने वाला है इंद्र देव उससे रूप बदल कर कवच कुंडल मांगने आएंगे पर फिर भी दानवीर कर्ण भ्रामन रूपी इंद्र देव को खाली हाथ नहीं लोटाना चाहता था और उसने इंद्र देव की मांग पूरी कर दी इंद्र देव कवच कुंडल के बदले में कर्ण को एक शक्ती अस्तर प्रदान करते हैं जिसका इस्तमाल सिर्फ एक ही बार किया जा सकता था और उसका कोई काट नहीं था युद्ध के दौरान भीम का पुत्र घटोत कच कौरफ सेना को तिनकों की तरह उड़ाय जा रहा था उसने दुरियोधन को भी लहू लुहान कर दिया था तब दौरियोधन साहिता मांगने कर्ण के पास गया कर्ण शक्ती अस्तर सिर्फ अरजुन के उपर ही इस्तमाल करना चाहता था पर मित्रता से विवश होकर उसने वह अस्तर भीम पुत्र घटोत कर पर चला दिया और उसका अंत कर दिया और इस तरह अरजुन सुरक्षित हो गया अपने साथ दो दो शापों का बोज लेकर चल रहे कर्ण को ये बात पता थी कि जहां धर्म है वहीं कृष्ण होते हैं और जहां भगवान कृष्ण है वहीं विजय भी होती है फिर भी उसने न दुर्योधन के हैसान को भूल कर उससे घात किया और ना ही अपनी दानवीरता से कभी पीछे हटा ये कहानी हमें बताती है कि हो सके तो किसी के रिणी मत बनो और एक बार अगर किसी के रिणी बन ही जाओ तो रिण चुकाने में आनाकानी मत करो अगर कोई कुछ मांगने आए तो उसे निराश नहीं करना चाहिए जितना संभवता हो उसकी मदद करनी चाहिए अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ये कहानी औरों को भी शेयर करें इस कहानी को लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद